हेलो दोस्तों, welcome back with the new video. दोस्तों, ऑप्शंस ट्रेडिंग की इस स्ट्रेटजी ने हमको 42 परसेंट तक के रिटर्न्स बना करके दिए हैं 4 फरवरी से लेकर के 4 मई तक के डेटा के ऊपर। इस स्ट्रेटजी का नाम है Put Option Bearish Expansion, जहां पर हम लोग मार्केट के बेरिश होने का फायदा उठाते हैं। चलिए इस स्ट्रेटजी को आज के वीडियो में Backtest करके देखते हैं एंड आप कैसे इस स्ट्रेटजी को कॉपी कर सकते हो, देन उसके बाद इसको डिप्लॉय कैसे कर सकते हैं, चलिए वो भी देखते हैं। तो दोस्तों, इस स्ट्रेटजी का डायरेक्ट लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, आप उस पर से क्लिक करके इस स्ट्रेटजी को पहले ओपन करिएगा। ओपन करने के बाद आपको सीधे क्लिक करना है कॉपी स्ट्रेटजी के ऊपर, ताकि आप अपने स्ट्रीक अकाउंट के ऊपर इस स्ट्रेटजी को कॉपी कर सकें। तो जैसा कि मैंने बताया, इस स्ट्रेटजी का नाम है Put Option Bearish Expansion, तो हम लोग भी इसका नाम लिख सकते हैं Put Option Bearish Expansion and फिर हम कॉपी पे क्लिक कर देते हैं एंड अभी ये स्ट्रेटजी हमारे स्ट्रीक अकाउंट के ऊपर कॉपी हो जाएगी। यहाँ पर हमने कौन-कौन से इंस्ट्रूमेंट ऐड किए हैं, चलिए वो मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हो कि हमने तीन डायनेमिक कॉन्ट्रैक्ट ऐड कर रखे हैं बैंक निफ्टी के। डायनेमिक कॉन्ट्रैक्ट कैसे ऐड करना होता है, चलिए इसका भी एक सैंपल आपको बता देता हूँ। इसके लिए हम लोग ऐड के ऊपर क्लिक करेंगे एंड यहाँ पर से हम लोग कोई कॉन्ट्रैक्ट ऐड कर लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए हमें निफ्टी ऐड करना है तो हम लोग निफ्टी सेलेक्ट कर लेते हैं एंड यहाँ पर आपको ये फोर्थ ऑप्शन निफ्टी 50 इंडिसेस का ये आपको देखने को मिल जाएगा। इसके लिए मैं भी प्लस के ऊपर क्लिक कर देता हूँ एंड डन पे क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हो कि इंस्ट्रूमेंट में हमारा ये निफ्टी 50 ऐड हो चुका है। अभी अगर आपको इसे डायनेमिक कॉन्ट्रैक्ट में कन्वर्ट करना है तो आपको अपने कर्सर को इसके ऊपर लाना होगा एंड यहाँ पर आपको ये एडिट का ऑप्शन देखने को मिलेगा, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है एंड यहाँ पर से ये जो आपने इंडेक्स ऐड किया था अभी निफ्टी 50 का, आप इसको अभी एक डायनेमिक कॉन्ट्रैक्ट में कन्वर्ट कर सकते हो। डायनेमिक कॉन्ट्रैक्ट यानी कि अगर आपको इसका कॉल ऑप्शन बाय करना है तो आप कॉन्ट्रैक्ट टाइप से इसे कॉल रहने दीजिएगा तो आपका कॉल ऑप्शन बाय होगा। एंड अगर आपको पुट ऑप्शन बाय करना है तो यहाँ पर से आप पी सेलेक्ट कर सकते हो। अगर आपको इसके फ्यूचर बाय करना है तो यहाँ पर से आप फ्यूचर सेलेक्ट कर सकते हो। इसके अलावा अगर आपको एट द मनी का कॉन्ट्रैक्ट बाय करना है तो यहाँ पर से आप इसे जीरो रहने दीजिए। अगर आपको आउट ऑफ द मनी का कॉन्ट्रैक्ट बाय करना है तो कितना आउट ऑफ द मनी का कॉन्ट्रैक्ट बाय करना है। फॉर एग्जाम्पल अगर आपको दो स्ट्राइक प्राइस छोड़कर out of the money buy करना है तो इसे आप जीरो टू कर दीजिएगा। अगर आपको इन द मनी का कॉन्ट्रैक्ट बाय करना है तो सिंपली आप इसे माइनस जीरो टू कर दीजिएगा, तो इससे आपका एट द मनी से दो स्ट्राइक प्राइसेस छोड़कर इन द मनी की साइड में आपका कॉन्ट्रैक्ट बाय हो जाएगा। किस एक्सपायरी का बाय करना है, मंथली या फिर वीकली, आप वो यहाँ पर से सिलेक्ट कर सकते हो। अगर आपको बाय करना है तो आप लॉन्ग सेलेक्ट कर सकते हो। अगर आपको कॉन्ट्रैक्ट को शॉर्ट करना है तो यहाँ पर से आप शॉर्ट सेलेक्ट कर सकते हो। इसके बाद आप सिंपली डन पे क्लिक कर दीजिएगा। आप देख सकते हो कि ये जो आपने इंडिसेस ऐड किया था निफ्टी का, ये आपका एक डायनेमिक कॉन्ट्रैक्ट में कन्वर्ट हो चुका है। फिलहाल इसे हम लोग यहाँ पर डिलीट कर देते हैं एंड अपनी स्ट्रेटजी को डिस्कस कर लेते हैं। तो Put Option Bearish Expansion में हम लोग यहाँ पर तीन कॉन्ट्रैक्ट बाय करने वाले हैं बैंक निफ्टी के।
सबसे पहले हम पुट ऑप्शन का एट द मनी का कॉन्ट्रैक्ट बाय करेंगे। इसकी डिटेल्स आप ऊपर देख पा रहे हैं। यहाँ पर मेंशन है dynamic contract indices Nifty bank PE ATM zero current monthly long candle.
यानी कि ये हमारा एक डायनेमिक कॉन्ट्रैक्ट है बैंक निफ्टी का, पुट ऑप्शन है, एग्जैक्टली एट द मनी का कॉन्ट्रैक्ट है, इसीलिए ए टी एम जीरो लिखा गया है एंड करंट की मंथली एक्सपायरी का कॉन्ट्रैक्ट है एंड इसे हमने लॉन्ग किया है based on candle stick pattern. इसके बाद जो हम दूसरा कॉन्ट्रैक्ट यहाँ पर बाय कर रहे हैं ये भी हमारा बैंक निफ्टी का कॉन्ट्रैक्ट है, ये हमारा पुट ऑप्शन बाय कर रहे हैं दो स्ट्राइक प्राइसेस छोड़कर आउट ऑफ द मनी में, इसीलिए वहाँ पर आप देख सकते हो लिखा है A T M comma zero two, यानी कि एट द मनी से दो स्ट्राइक प्राइसेस छोड़कर आउट ऑफ द मनी का जो कॉन्ट्रैक्ट है वो हम यहाँ पर बाय कर रहे हैं। And put option bearish expansion में हम लोग फायदा इसी बात का उठाते हैं कि जब बेयरिशनेस बहुत ज़्यादा होगी तो ये जो आउट ऑफ द मनी का कॉन्ट्रैक्ट है ये इन द मनी में कन्वर्ट हो जाएगा एंड इसका जो प्रीमियम है वो काफ़ी तेज़ी से बढ़ेगा। इसके साथ ही एक और हम कॉन्ट्रैक्ट बाय कर रहे हैं बैंक निफ्टी का ही put option at the money से चार स्ट्राइक प्राइसेस छोड़कर आउट ऑफ द मनी में, इसीलिए इसकी डिटेल्स में आप देख सकते हैं लिखा है A T M comma four. तो ये तीन कॉन्ट्रैक्ट हम लोग इस स्ट्रेटजी में बाय करने वाले हैं।
इसके बाद यहाँ पर हम लोग position I would take buy पे रहने देंगे। किस कैंडल इंटरवल पे हम ट्रेड करना चाहते हैं, हम फाइव मिनट में ट्रेड करना चाहते हैं तो इसे हम लोग फाइव मिनट रहने देंगे। कितने क्वांटिटी आपको बाय करना है तो वो आप यहाँ पर से एडिट कर सकते हो। फॉर एग्जांपल अगर हम लोग दस लॉट में ट्रेड करना चाहते हैं तो इसे हम लोग टेन कर देते हैं। इसके बाद हमें एंट्री कंडीशन फिल करनी है। एंट्री कंडीशन सिंपली हमने बॉलिंजर बैंड्स के बेसिस पर करी है। यहाँ पर हमारी एंट्री कंडीशन क्या है चलिए वो मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। हमारी जो एंट्री कंडीशन है उसमें आप देख सकते हैं क्लियरली मेंशन है, जब कभी भी इंडिसेस बैंक निफ्टी यानी कि बैंक निफ्टी का जो इंडिसेस है वो क्लोज होता है crosses below L B B, L B B यानी कि बॉलिंगर बैंड्स का जो लोअर बैंड होता है वो होता है अपना लोअर बॉलिंगर बैंड, तो इसीलिए हम लोग इसे एल बी बी बोलते हैं। तो जब कभी भी हमारा बैंक निफ्टी एल बी बी को क्रॉस करके नीचे की तरफ क्लोज हो जाता है तब हमें यहाँ पर बाय करना है। तो ये हो गई हमारी एंट्री कंडीशन। इसके साथ ही हम एग्जिट कंडीशन को देख लेते हैं। एग्जिट कंडीशन हमने दो फिल कर रखी है। स्टॉप लॉस हमारा थर्टी पॉइंट्स का सेट है, टारगेट प्रॉफिट हमारा सिक्सटी पॉइंट्स का सेट है, ट्रेलिंग स्टॉप लॉस हमारा थर्टी पॉइंट्स का सेट है। इसके साथ ही एक और हमारी एग्जिट कंडीशन है वो ये है कि जब कभी भी कोई कैंडल क्लोज हो जाती है क्रॉसेस एबव यानी कि ऊपर क्रॉस करके, किसको ऊपर क्रॉस करके, सिग्नल कैंडल का हाई, यानी कि जिस कैंडल ने हमें सिग्नल दिया था एंटर करने का, अगर कोई भी कैंडल उस कैंडल के हाई को क्रॉस करके ऊपर क्लोज हो जाती है तब हमें वहां पर एग्जिट कर देना है। तो इन दोनों में से जो भी कंडीशन सबसे पहले हिट हो जाएगी उस कंडीशन के अकॉर्डिंगली हमारी पोजीशन को एग्जिट कर दिया जाएगा। यहाँ पर और नीचे आते हैं तो आपको बैक टेस्ट के जो अदर पैरामीटर्स हैं वो देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि आप कब से लेकर के कब तक के डेटा के ऊपर इसे बैक टेस्ट करना चाहते हो। अगर हम यहाँ पर पेन के ऊपर क्लिक करें तो इसे हम एडिट कर पाएंगे। चार्ट टाइप हम लोग कैंडल स्टिक रहने देंगे, होल्डिंग टाइप को हम लोग इंट्राडे रहने देंगे क्योंकि हम लोग इस ऑप्शन स्ट्रेटजी को इंट्राडे के बेसिस पर ट्रेड कर रहे हैं। यहाँ पर और नीचे आते हैं तो बैक टेस्टिंग का हमें पीरियड देखने को मिलता है। चलिए इसको एडिट कर देते हैं। यहाँ पर हम लोग एक जनवरी से लेकर के इकतीस मार्च 2023 तक के डेटा के ऊपर इसे बैक टेस्ट करना चाहते हैं तो हम लोग स्टार्ट डेट को एक जनवरी 2023 कर देते हैं। एंड डेट हमारा ऑटोमेटिकली 31 मार्च 2023 हो जाएगा। बेसिकली तीन महीने के डेटा के ऊपर ये बैक टेस्ट हो पाता है। फिलहाल अभी हम सेव चेंजेस के ऊपर क्लिक कर देते हैं and save and back test के ऊपर क्लिक कर देते हैं। एंड अभी ये स्ट्रेटजी हमारी बैक टेस्ट हो रही है एंड थोड़ी ही देर में हमें इसके results देखने को मिल जाएंगे। तो अभी दोस्तों आप देख सकते हो कि 1 जनवरी 2023 से 31 मार्च 2023 तक के डेटा के ऊपर इस स्ट्रेटजी के अकॉर्डिंगली हमको 11.16 परसेंट के रिटर्न्स मिल रहे होते। तो अभी आप इस स्ट्रेटजी को कॉपी करिए। कॉपी करने के बाद अलग अलग टाइम फ्रेम पे साथ ही साथ अलग अलग टाइम पीरियड का डेटा यूज़ करके आप इस स्ट्रेटजी को बैक टेस्ट करके देखिए। अगर बैक टेस्ट करने के बाद आपको इसके results पसंद आते हैं तो आप डिप्लॉय ऑल पे क्लिक करके इस स्ट्रेटजी को डिप्लॉय भी कर सकते हो। अगर आपको पेपर ट्रेड में डिप्लॉय करना है तो यहाँ पर से आप पेपर ट्रेड के आइकन पे क्लिक करके इस स्ट्रेटजी को पेपर ट्रेड के फॉर्मेट में डिप्लॉय कर सकते हो। अगर आपको रियल मनी यूज़ करनी है तो आप यहाँ पर से लाइव वाले ऑप्शन पे क्लिक करके इस स्ट्रेटजी को लाइव ट्रेड के फॉर्मेट में डिप्लॉय कर सकते हो। फिलहाल इसे हम पेपर ट्रेड सेलेक्ट कर देते हैं। इसके बाद आपको स्ट्रेटजी साइकिल सेलेक्ट करना है, यानी कि इस स्ट्रेटजी को हम दिन भर में कितनी बार एग्जीक्यूट कराना चाहते हो। एक बार एग्जीक्यूट करना है तो आप वन रहने दीजिए, अगर आपको पाँच बार करना है तो आप पाँच सेलेक्ट कर लीजिए, पचास करना है तो पचास सेलेक्ट कर लीजिए। फिलहाल हम इसे वन रहने देंगे। होल्डिंग टाइप हम लोग इंट्राडे रहने देंगे। स्ट्रेटजी को आपको कितने दिन तक लाइव करना है, आप जैसे कि वन डे सेलेक्ट रहने देंगे तो एक दिन सिर्फ चलेगी स्ट्रेटजी। हम लोग इस स्ट्रेटजी को सिक्सटी डेज तक लाइव करना चाहते हैं तो इसीलिए हम लोग इसे सिक्सटी डेज सेलेक्ट कर देते हैं। वैरायटी रेगुलर रहने देंगे, ऑर्डर टाइप को हम लोग मार्केट रहने देंगे। यहाँ पर चेक बॉक्स पे क्लिक कर देंगे, टर्म्स एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करते हैं एंड पेपर ट्रेड के ऊपर क्लिक कर देंगे एंड अभी ये स्ट्रेटजी हमारी डिप्लॉय हो चुकी है। तो इस तरीके से आप अपनी इस स्ट्रेटजी को डिप्लॉय कर सकते हो, साथ ही साथ बैक टेस्ट करके देख सकते हो। So guys that's all in this video. I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। इस वीडियो के रिगार्डिंग या फिर स्ट्रीक प्लेटफॉर्म के रिगार्डिंग आपका कोई भी सवाल है तो आप कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हैं, आपको उसका रिप्लाई जरूर मिलेगा। जाते जाते वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। मिलेंगे आपसे एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।